देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए लाइक करें, Subscribe करें YouTube पर sach kahoon हिंदी चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।
2014 में मैं विधायक बना। मैं अपनी बात बता रहा हूं, हमारे विधायक कहीं बैठे हैं यहां पर जो उस सरकार में भी मंत्री थे। मैं विधायक बना, होता है कि विधायक बन गया, हलके के लोगों की अपेक्षाएं होती हैं कि विधायक बना है नौकरी लगवाएंगे। वो मेरे पास भी आए, आके मेरे को पर्ची दी, जैसा सिस्टम था भी ऐसी लगेंगी नौकरियां तो। तो मैंने भी पकड़ ली पर्ची, मैं कहा भाई दे दो, मुख्यमंत्री से बात करेंगे जाकर। मैंने पर्ची ले ली, मैं मुख्यमंत्री जी को मिलने गया। मैंने कहा जी मखा कुछ बच्चों की ये पर्चियां दी हैं, रोल नंबर है और नौकरी के लिए लगवाने के लिए जो भी सिस्टम है तो वो आप इसके अंदर हमारा भी शेयर डाल दो। तो मनोहर लाल जी कहने लगे, कहा ये पर्ची जेब में पहले कहा, कहा जेब में पहले नहीं, कहा मेरे को दे दे मैं पहले हूं। मनोहर जी ने एक बात कही मेरे को, मैं आज शेयर कर रहा हूं ये बात। मैंने एक दिन ये बात अभी कुछ दिन पहले हमारे हरियाणा प्रदेश के जो एससीएस अधिकारी लगे थे उनकी ट्रेनिंग पूरी हुई थी, उनके बीच में मैंने ये बात करी थी, बताई थी मैंने ये बात। आज मैं दूसरी बार ये बात बता रहा हूं। तो मनोहर जी मेरे को कहने लगे, पर्ची तो जेब में डाल ली, कहा सिस्टम को ठीक करना है या नहीं करना है? मैंने कहा जी करना है। तो करना है तो कहा इसको भूल जाओ पर्ची को। मैंने वो पर्ची लेकर के जेब में डाल ली। मैंने दोबारा मुख्यमंत्री जी को ये नहीं कहा किसी बच्चे के बारे में कि भाई इस बच्चे को नौकरी लगवा दो, किसी बच्चे के बारे में नहीं कहा, ना हमारे किसी विधायक ने कहा, किसी भी विधायक ने नहीं कहा। और उसका परिणाम आज आपके सामने है। ये परिणाम है आपके सामने, ये उसका परिणाम है। मैं मनोहर लाल जी को बहुत बहुत साधुवाद देता हूं कि जिन्होंने इतना बड़ा स्टैंड लेकर के हरियाणा प्रदेश के युवाओं को सम्मान देने का काम किया है। ये मनोहर लाल जी की तपस्या है।
यह उसकी तपस्या का परिणाम है। कई बार हम सुनते हैं, ये बात बोल देते हैं, होता है कई बार आकर के बताते हैं हमें कार्यकर्ता, कुछ लोग कार्यकर्ता भी बताते हैं, कहा जी देखिए अन्यथा मत लेना इस बात को जो मैं बोल रहा हूं। कहा जी बच्चा मेहनत पे लगा है। मैंने कहा यही तो हमारी सरकार की काबिलियत है कि बच्चा मेहनत पे लगना चाहिए, यही तो काबिलियत है। नहीं तो पर्ची के साथ खर्ची भी चलती थी और खर्ची के साथ साथ लिस्ट भी बदलती थी। चार दिन पहले छपना शुरू हो जाता अखबार में, अखबार में चार दिन पहले रिजल्ट आने से कहा भाई फलाने मंत्री का बेटा नौकरी में लग गया, ये इस प्रकार की खबरें छपती थी। ना छपती हो तो बताई दो, छपती थी ना, ये खबरें छपती थी अखबार में। मैंने आपको बताया है कि रात के 12 बजे मेरे पास चंडीगढ़ से फोन आता है और मेरे को ये फोन आता है रात को 12 बजे कि रिजल्ट तैयार है, और मैं फोन के ऊपर बोलता हूं कि अभी बटन दबा दे उसका, अभी बटन दब जाए। पहले क्या था 2014 से रिजल्ट डिक्लेयर होने से पहले अखबार लिखते थे कि भाई फलाने मंत्री का बेटा नौकरी लग रहा है। और आज जब रिजल्ट डिक्लेयर होता है तब अखबार लिखता है कि रिक्शा चालक का बेटा हरियाणा सरकार में एससीएस लग गया है। आज रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद लिखता है, जो इंटरव्यू ले रहा उसको भी नहीं पता कि मैंने बच्चे को कितने मार्क दिए हैं। अगर कोई गड़बड़ करता है कोई समझौता नहीं है। मैं आज बड़े विश्वास के साथ इतने लोग यहां पर आज हमारे साढ़े सात हजार नए न्यू अपॉइंटमेंट बच्चे हमारे आए हैं। एक भी बच्चे ने किसी को पांच पैसा नहीं दिया। अगर किसी ने दिया तो मेरे को लिख करके दे दे, उसको तुरंत जेल के अंदर डालने का काम ये हमारी सरकार बैठी है, ये अंदर डालने का काम करेगी।
देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए लाइक करें, Subscribe करें YouTube पर sach kahoon हिंदी चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले।